बिहार के मुख्य मंत्रे नितिश कुमार ने 25 मही तक संपूर्ण लॉगडाउन लगा दिया है साधी विवास समाडों में सामिल होने के लिए अधिकारियों से अनुमत्ती पास मिलने के बाद ही समाडों में भाग ले सकते हैं जिसके लिए गाइड लाइन भी सरकार के तरफ से जाड़ी की गई है वहीं साधी समाडों में 20 लोगों को सामिल होने के अनुमत्ती मिली है और बिना अनुमती पास के साधी समाडों में सामिल होने के लिए लोगों पर अधिकारियों दोड़ा कानूनी करवाई भी लगतार की जा रही है वही रासधानी पटना में बिना अनुमती के साधी समाडों में दूलहे राजा साधी करने के लिए जा रहे थे वो भी बैंड बाजे के साथ, वहीं साधी होने के बाद, वो लोग जब वापस अपने घर के लिए लोट रहे थे, तो रास्ते बाइपास फोर लाइन के पास ट्रैफिक पुलिस ने वहाँ जाक चेकिंग कर दोरान पकड़ लिया, जहां दूलहेड आजा बिना अनुमती पास वो फाइन देने के लिए त्यार हुए, तो उनसे दो हजार रुपया फाइन वसूला गया, तो दूलहेड आजा संजे कुमार ने बताया कि लोग डॉन में साधी करना बहुत महंगा पर रहा है, तीन दिन से बिना पास के इधर उधर गूम रहे हैं और कई जगा पुलिस को पैसा देना पड़ा है। नीम क्या है, अनुमाती कहा से अनुमाती लेने के लिए कहा गया है, भुलाउक से?